इधर ब्लड लाइन का रियूनियन क्या हुआ, एक स्प्लिट सेकंड का भी डब्ल्यू डब्ल्यू ने टाइम नहीं लगाया है और उन्होंने निकाल दी है ब्लड लाइन की नई वाली मर्चेंडाइज। आज Roman Reigns ने smackdown में जो पहनी थी यीट वाली, वो तो हमने smackdown में देख ली थी, लेकिन ये आप देख सकते हो ओजी ब्लड लाइन के नाम से जो नई मर्चेंडाइज है वो आने वाली है। और यार अगर इसके ऊपर ऐसा कोई शेयर या स्टॉक खरीदना होता तो भाई मैं ले लेता सही में, क्योंकि अब आप देख सकते हो आने वाले एक दो महीने इस मर्चेंडाइज से ऊपर, इस टी शर्ट से ऊपर किसी का नाम आने ही नहीं वाला, क्योंकि इस इस ओजी ब्लड लाइन के पीछे Roman Reigns की पावर है, जे की पावर है, जिमी की पावर है और सैमी ज़ेन की पावर है। याद है लास्ट टाइम ऑनररी ऊस वाली जो सैमी वाली मर्च है वो कितनी बिकी थी? तो हो ऐसा भी हो सकता है शायद डब्ल्यू डब्ल्यू की शायद अब रिसेंट टाइम की सबसे प्रॉफिटेबल टी शर्ट ये बन सकती है। और एपिसोड नंबर 546, इंग्लिश में बोला जाए तो 546, Voice Of Wrestling के एक एक और एपिसोड में आपका welcome है। और भाई smackdown में तो जो हुआ हुआ, उसके बाद भी कितनी सारी तगड़ी चीजें smackdown के ऑफ एयर जाने के बाद भी हुई हैं। एक बड़ा अजीब सा Roman Reigns का बिहेवियर था, बंदा वैसे तो टीवी पे तो बड़ा ऐसा थोड़ा गुस्सैल सा है, सीरियस सा है, ऑफ एयर जाने के बाद आप यकीन नहीं मानोगे, उन Roman Reigns ने लिटरली वो जो सैमी ज़ेन का जूता उतर गया था वो जूता खोल खाल के ऐसे पहन के, जैसे हमारी मम्मी हमको बचपन में पहनाती थी ना, बिल्कुल ऐसे उसके लेसेस थोड़े ढीले से करके कि हाँ आप मेरे बच्चे का पैर चला जाएगा इसमें, वैसे करके उन्होंने वो जूता रखा है और ताली भी मारी है उन्होंने। जैसे smackdown के शो में एक बार जिमी ऊसो जब माइक मांग रहे थे उस टाइम पर Roman Reigns ने ताली मारी थी, वैसे वो सैमी ज़ेन को भी ताली मारते हैं। बड़ा ही चिल सा माहौल था। यहाँ पे एक मैच भी होता है, लेकिन उस मैच से पहले ना Jey Uso वो जो सोलो सिकोआ को सोलो सिकोआ का कोट जैकेट सूट जो भी वो पहन के आए थे, आज वो भी वो तो मारपीट के क्योंकि निकल लिए थे वहां से, तो उसके बाद वो भी वो जैकेट वगैरह पहन रहे हैं और यहाँ पे सैमी ज़ेन उनको I love you बोल रहे हैं, अप्रिशिएट कर रहे हैं कि भाई तू, मैं तेरे साथ हमेशा रहने वाला हूँ, Survivor Series में कुछ भी हो जाए, वॉर गेम्स में कुछ भी हो जाए, ऐसे वो जो तारीफ है वो कर रहे थे। एंड then फिर ये सारी चीज़ें लीड करती हैं six man tag team match की तरफ। और कोडी रोड्स भले ही शो पर हमको बैक स्टेज से सिर्फ वो एक बार Randy Orton के साथ ही दिखे थे, लेकिन यहाँ six man tag team match था। Jey Uso, Sami Zayn और Cody Rhodes versus Bron Breakker, Ludwig Kaiser and Carmelo Hayes का। बस वही है कि फिनिशिंग मूव वाले सीक्वेंसेस होते हैं यहाँ पे। तीनों ने फिनिशर लगाया, कोडी रोड्स ने क्रॉस रोड्स के साथ पिन कर दिया, ऑब्वियसली ये फिर वो जीत भी रहे थे। तो मतलब वहाँ की लाइव ऑडियंस के लिए आज सिर्फ smackdown का मसाला नहीं था, smackdown के ऑफ जाने के बाद भी बहुत सारी चीज़ें थी। और इस ऑफ एयर वाली चीज़ को देखने के बाद अब मैं यही इमेजिन कर रहा हूँ कि जब ये सही में, जैसे अभी तो थोड़ा इंटेंस है फिर भी ब्लड लाइन का माहौल, लेकिन जब ये आराम से रिलैक्स एंड चिल हो जाएंगे तो ब्लड लाइन के स्पेशली बैक स्टेज सेगमेंट्स में क्या मजा आने वाला है। आज केविन ओवंस ने बहुत ही ज्यादा घातक हमला किया Randy Orton के ऊपर, वो जो उन्होंने पाइल ड्राइवर लगा दिया था और उसकी सीरियसनेस को डब्ल्यू डब्ल्यू ने कुछ ऐसा दिखाया कि Randy Orton बिल्कुल स्ट्रेचर से ही चले गए थे। सुबह smackdown के रिव्यू में सारी बातें मैंने आपको अच्छे से एक्सप्लेन करी हैं। तो भाई अब क्या अपडेट है Randy Orton के बारे में, तो आप ये मान सकते हो कि Randy Orton कुछ टाइम के लिए डब्ल्यू डब्ल्यू टीवी से शायद ऑफ जा रहे हैं। मतलब डब्ल्यू डब्ल्यू ने इसको कुछ ऐसे दिखाया है, सर्विकल उनको कुछ प्रॉब्लम्स हुई हैं, इंजरीज हुई हैं, अभी उन्होंने डिस्क्लोज नहीं किया उसको, लेकिन ये उनका तरीका है Randy Orton को टाइम ऑफ में डालने का। अब इसको आप दो तरीके से देख सकते हो, या तो Randy Orton का टाटा बाय बाय हो लिया फिलहाल कुछ हफ्तों के लिए, या फिर डब्ल्यू डब्ल्यू स्टोरी लाइन को और ज़्यादा हीट अप करने के लिए ऐसा दिखा सकते हैं कि फर्क नहीं पड़ता Randy Orton को कितनी बुरी तरीके से मारा गया है, वो बंदा फिर से वापस आएगा। तो अगर Randy Orton गए हैं टीवी से तो समझ लो अभी फोकस चलने वाला है केविन ओवंस और कोडी रोड्स की स्टोरी लाइन के ऊपर, क्योंकि कोडी रोड्स ना होते तो शायद केविन ओवंस कभी Randy Orton को लपेटते नहीं, या फिर एक बहुत तगड़ा वाला रिटर्न होने वाला। तो ऐसे दोनों आप एक्सपेक्टेशन रख सकते हो, बट शायद इस तरीके से डब्ल्यू डब्ल्यू इसको दिखा रही है कि Randy Orton क्योंकि बहुत बुरी हालत में गए हैं तो थोड़ा हंड्रेड परसेंट तो वैसे भी नहीं आएंगे अगर वो आ भी रहे हैं। तो ये तरीका था थोड़ा केविन ओवंस को और अग्रेसिव दिखाने का, मतलब ट्रिपल एच की जो बातों का मजाक उड़ा रहे थे कि वो कह रहे हैं Randy Orton मैं तुझे प्रोटेक्ट कर रहा हूँ केविन ओवंस से, हमने तो उसका मजाक बना दिया था, लेकिन बात तो ट्रिपल एच ने सही बोली थी। जब किसी बंदे का हील टर्न हो जाता है ना तो उसके पास जो सोशल मीडिया पर फ्रीडम आ जाती है, उसका सुख, उसका एहसास क्या होता है, शायद सबसे वैलिड बंदा है वो बताने के लिए ड्रू मैकेंटायर। लेकिन अब केविन ओवंस भी उनकी कमी को अच्छी तरीके से पूरा कर रहे हैं, क्योंकि मैंने आपको कल परसों वाली वीडियो में बताया था कि कैसे डब्ल्यू डब्ल्यू बहुत ज़्यादा सेटिस्फाइड है कोडी रोड्स के एज चैंपियन परफॉर्मेंस से, जैसा वो डब्ल्यू डब्ल्यू को प्रेजेंट कर रहे हैं, जैसा जो भी डब्ल्यू डब्ल्यू का बिजनेस चल रहा है। तो उसी वाले ट्वीट पर रिप्लाई किया है केविन ओवंस ने और उन्होंने सिर्फ एल ओ एल लॉल करके लिख दिया वहाँ पे कि शायद वो मतलब इस चीज़ को बहुत फनी वे में दिखा रहे हैं कि क्या बोल रहे हो तुम, कोडी रोड्स से कोई खुश कैसे हो सकता है, ऐसा करके उन्होंने लिखा। और भाई इस ट्वीट पे बाईस हज़ार के आसपास लाइक्स भी और लोग कह रहे हैं सही में केविन ओवंस ने ट्वीट कर दिया। ऐसे ड्रू मैकेंटायर के ट्वीट्स आते हैं ना कि लगता है ये भी कोई कर सकता है बंदा, तो ये कुछ कुछ वैसा ही सिमिलर ट्वीट था। अभी भाई मतलब होने वाला है मामला में सही में केविन ओवंस और कोडी रोड्स की फ्यूज इस फ्यूड इस लेवल पे भी जा सकती है, ये सोचा नहीं था, लेकिन केविन ओवंस के कैरेक्टर वर्क की वजह से अब इंटरेस्ट तो इसमें पूरा है। अच्छा जी भाई, तो यूएस चैंपियनशिप आज आ गई है महिलाओं की, तो क्या इसका मतलब इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप भी आने वाली है? तो शायद फिलहाल के लिए इसका जो जवाब है वो नहीं है। इसको इस तरीके से बताया जा सकता है क्योंकि आज माइकल कोल ने कमेंट्री पर बोला भी था इस बात को कि ये जो चैंपियनशिप है विमेंस यूएस टाइटल वाली, ये दोनों ही ब्रांड्स पर डिफेंड होने वाली है। और यही हमने विमेंस टैग टीम चैंपियनशिप के केस में भी देखा है कि वो एक ही बार आई थी और ऐसा नहीं है कि दोनों ब्रांड्स के लिए अलग अलग आई थी। तो फिलहाल शायद हो सकता है फ्यूचर में जाके इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप का प्लान हो, लेकिन फिलहाल अभी के लिए तो ये जो विमेंस यूएस टाइटल है सिर्फ ये अकेला ही टाइटल अनवील हुआ है, लॉन्च हुआ है, फिलहाल ये इसी को लेके आगे जा रहे हैं, तो थोड़ा सा चांस ऐसा कम लग रहा है। पॉल हेमन से तुम सारे काम करवा लो, सिर्फ एक काम नहीं करेंगे वो, वो है अपना रिटर्न करना डब्ल्यू डब्ल्यू टेलीविजन में। तो अभी बहुत कुछ प्रोग्रेशन हो गई है पिछले कुछ टाइम से ब्लड लाइन की स्टोरी में। तो आज जब ये रियूनियन हो गया smackdown में ब्लड लाइन का, तो उसके बाद एक वीडियो को शेयर किया पॉल हेमन ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट में, जो कि सैम रॉबर्ट्स के पॉडकास्ट से है, और यहाँ पे वो इसी बारे में बात कर रहे हैं, मतलब पॉल हेमन नहीं बात कर रहे, जो शेयर किया पॉल हेमन ने उसके ऊपर हमारा फोकस है। सैम रॉबर्ट्स बोलते हैं यहाँ पे कि कैसे ब्लड लाइन के अंदर अभी थोड़ी सी ऐसे टेंशन्स भी दिख रही हैं, ऐसा लग रहा है कि अपने इंडिविजुअल पर्सपेक्टिव के लिए लड़ रहे हैं, ब्लड लाइन वापस आ चुकी है, लेकिन अभी ऐसा लग रहा है कि पॉल हेमन की इस समय यहाँ पर सबसे ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि फैनेटिक्स के साथ अकेला पॉल हेमन का इंटरव्यू अब तक आया है और उसमें उन्होंने बात करी थी इस बारे में, तो वो यही कहते हैं कि अब मुझे लग रहा है सबसे ज़्यादा चांस है, और इस चीज़ को पॉल हेमन ने अपने इंस्टाग्राम की स्टोरी में शेयर किया है। तो इससे पॉल हेमन यही बताना चाह रहे हैं कि भैया अब मेरी ज़रूरत है और शायद अब मैं आने वाला हूँ। वैसे smackdown से पहले कुछ फुटेजेस भी आए थे जहाँ पर यह बताया जा रहा था कि पॉल हेमन शो पर ही हैं, लेकिन मुझे लगता नहीं वो कुछ बहुत अलग अंतर पैदा करता है, क्योंकि वैसे भी smackdown के शोज़ पर डब्ल्यू डब्ल्यू के बाकी पी एल ईज़ के अंदर भी पॉल हेमन होते हैं बैक स्टेज कई बार, और मोस्ट ऑफ द केसेस में वो होते ही हैं, तो उससे वो नहीं लगा सकते कि वो अब आ रहे हैं तब आ रहे हैं, वो ज़रूरत के हिसाब से आ जाएंगे। और जब शेयर कर दिया पॉल हेमन ने तो मान सकते हैं कि अब ये ब्लड लाइन आ गई है तो पॉल हेमन भी शायद ज़्यादा दूर है नहीं, और इनको सिखाने समझाने की भी तो ज़रूरत है, भाई क्या कर रहे हैं, लड़ मरेंगे ऐसे तो। ये डब्ल्यू डब्ल्यू के साइंस में एक बड़ी वाली अनाउंसमेंट आ गई है, हमारे लिए वैसे इतना ज़्यादा मैटर नहीं करती, लेकिन कभी कभी कर जाती है, क्योंकि उस हिसाब से फिर डब्ल्यू डब्ल्यू के जो शो की है वो पूरी थीम चेंज हो जाती है। एलिमिनेशन चेंबर इस बार भी डब्ल्यू डब्ल्यू यूएसए से बाहर कर रही है, ऑफिशियली इसकी अनाउंसमेंट हो चुकी है। टोरंटो कनाडा से होने वाली है रॉजर सेंटर में, और भाई ये तो बहुत बड़ा वाला स्टेडियम भी है, तो इस बार पूरे कनाडा के थीम के साथ होने वाला एलिमिनेशन चेंबर। एक मार्च की इसकी डेट होगी। वैसे हमको यूजुअली फरवरी में शो देखने की आदत है, लेकिन अभी थोड़ा सा टाइम वाइम ऊपर नीचे कर रहे हैं, थोड़ा इतना क्या ही फर्क पड़ता है, पहली मार्च को है। लेकिन कनाडा वाला अब ये स्पेशल शो होने वाला है, तो अब दिमाग में सारे कनाडा के सुपरस्टार्स घुमा लो और वो जॉन सीना को भी काउंट कर लो, और क्योंकि 2025 में तो भाई फिर डब्ल्यू डब्ल्यू इस टाइम पर तो बहुत तगड़ी चल रही होगी ठीक रेसलमेनिया से पहले, तो भाई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो होगा ये शो। पहले लगता था कि यार जल्दी से निपटाओ यार रेसलमेनिया से पहले के शोज, लेकिन अब ऐसा नहीं है, अब वहाँ पे भी स्टोरी प्रोग्रेस आगे रेसलमेनिया को बिल्ड करने के लिए तगड़ी होती है। चलो अब मैं आपको फाइनली कुछ लॉक करके कंफर्म करके बता सकता हूं कि 2025 में रॉ और smackdown की जो लेंथ है, जो शोज की ड्यूरेशन है, वो कितनी होने वाली है। तो ये बात पीडब्ल्यू इनसाइडर की तरफ से आई है और उन्होंने ये बोला कि डब्ल्यू डब्ल्यू ने ऑफिशियली जो सारी चीज़ें हैं वो लॉक कर ली हैं। हो सकता है आप में से बहुत सारे लोग सुन के सरप्राइज हो, लेकिन भाई रॉ और smackdown दोनों के दोनों शोज अब तीन घंटे के होने वाले हैं 2025 में। मतलब रॉ भी दो घंटे की चल रही है, smackdown तो इतने टाइम से दो घंटे की ही है, लेकिन रॉ दोबारा से तीन घंटे पर चली जाएगी जब वो नेटफ्लिक्स पर आ रही है, और smackdown भी अब ये तीन घंटे का शो करने वाले हैं। मैंने आपको ये बताया था कि एक एक्स्ट्रा घंटा यूएसए नेटवर्क दे रही है डब्ल्यू डब्ल्यू को भी। इसके बारे में मुझे क्लैरिटी नहीं है कि क्या ये हमेशा ही तीन घंटे की चलने वाली है, फिर शुरू के चार पाँच या छह महीने के लिए जून जुलाई तक मैं सुन रहा था पहले, लेकिन इतना है भाई अभी तो तीन घंटे का ही शो मान के चलो आप रॉ और smackdown का। अब मुझे आप बताओ कि अब ऐसा लग रहा है कि एक घंटा ज़्यादा तो नहीं हो जाएगा, क्योंकि अभी मैं रॉ smackdown को देखूँ तो शुरू में एक दो शो मुझे लगे थे रॉ के रश लेकिन अब थोड़ा सा ऐसा लग रहा है हाँ नॉर्मल आ गया है मामला, तो वैसा प्रॉब्लम नहीं है, डब्ल्यू डब्ल्यू वैसे ही बहुत बढ़िया चल रही है तो एक घंटा बढ़ भी जाए, बट देखते हैं अब डब्ल्यू डब्ल्यू इसको कैसे मैनेज करेगी। ये ना लगे कि भाई जबरदस्ती का तुमने शो घसीट दिया, जैसे विंस के ये दो हज़ार अट्ठारह उन्नीस के रॉ smackdown के शोज होते थे भाई, दो घंटे की smackdown ही निकलती थी उस समय। सोलो सिकोवा का आका कौन है, आका मतलब बॉस कौन है, बॉस मतलब फाइनल बॉस कौन है, मतलब कि मैं रॉक के बारे में बात कर रहा हूँ। तो क्या आज उन्होंने बहुत तगड़े वाले इसके हिंट दिए हैं। सबसे पहले तो आज जब Roman Reigns की पिटाई हो रही थी माइक पर उन्होंने क्या बोला, वो बोलते हैं now look at you, look at you now Roman. और ये बात, ये अगर आप इस डायलॉग को बोलो तो ये लुक एट यू नाउ ऐसा करके कितना ज़्यादा रॉक ने कोडी रोड्स को मारते मारते बोली ये चीज़ें, और उनके जो फ्रेजेस हैं उनके मैचेस में भी हमने ये सुना था कि अपने मामा रोड्स को भी वो ऐसे बोल रहे थे। तो ये उन्होंने एक थोड़ा सा हिंट दिया भाई कि जिससे मैं सीख रहा हूँ उसकी कुछ बातें भी इंप्लीमेंट कर रहा हूँ। इवन आज तो ये भी नोटिस किया वो जब कोट वोट उतर गया सोलो सिकोवा का, तो जिस कपड़ों में, जिस लुक में, जिस आउटफिट में सोलो सिकोवा थे वो बिल्कुल वही आउटफिट है जिसके लिए डब्ल्यू डब्ल्यू में The Rock को जाना जाता है। तो वो तो हमने सुना ही था वो बैड ब्लड के बाद भी कैसे वो जब ये कहाँ क्राउड में जाके बोल रहे थे कि भैया सारा अकॉर्डिंग टू द प्लान चल रहा है, और फिर वहाँ से हमको शुरू से ही लग रहा है कि यार रॉक इन सारी चीज़ों के पीछे होगा, तभी फिर वो Roman Reigns से जाके लड़ेगा। तो शायद आज ही उसका मेजर हिंट है। अब किसी भी तरीके से आप इसको देख सकते हो भाई, ब्लड लाइन की स्टोरी इतनी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाती है, बट एट द एंड अच्छी बात है कि सब कुछ बढ़िया ही होता है। तो कुछ तो है भाई, आज सोलो ने बड़ा रॉक के बारे में दिया है हिंट, तो देखते हैं आने वाले हफ्तों में पता चलेगा। अब रॉक भी कुछ बहुत ज़्यादा टाइम तो दूर है नहीं डब्ल्यू डब्ल्यू प्रोग्रामिंग से, अब रेसलमेनिया से पहले तो क्योंकि आना है ही। एक बहुत तगड़ा वाला कंफ्यूजन सा चल रहा है कि सर्वाइवर सीरीज का जो मैच है वो फोर वर्सेस फोर होगा या फिर फाइव वर्सेस फाइव होगा। अभी से दो तीन दिन पहले मैंने वीडियो में आपको बताया था कि इसके फाइव वर्सेस फाइव होने का भी पूरा चांस है, भले ही अभी लग रहा है कि फोर वर्सेस फोर वाले वाला ही सीन है, लेकिन शायद मैं आपको इसके बारे में क्लैरिटी दे सकता हूं, और वो ये है कि ये चार वर्सेस चार नहीं, एक्चुअल में पांच वर्सेस पांच वाला ही सर्वाइवर सीरीज का वॉर गेम्स होगा। वो कैसे, अगर आप आज smackdown में नोटिस करोगे तो Roman Reigns ने ही सबसे पहले ये बात बोली कि मैं तो सिर्फ चार बंदों को ही देख सकता हूं जब वॉर गेम्स की बात हो रही थी। तो इसका मतलब दिमाग में ऑलरेडी पहले से ही डब्ल्यू डब्ल्यू और रोमन नहीं Roman Reigns के ऑब्वियसली ये है कि यार वॉर गेम्स तो पांच बंदों का होता, तुम तो चार ही बंदे हो। और उसके बाद में जब सोलो सिकोवा ने भी बंदे गिनाए तो उन्होंने अपने चार बंदे नहीं गिनाए, उन्होंने पांचवा बंदा Sami Zayn को गिनाया। तो फोकस इस बात के ऊपर था कि चार बंदों की नहीं, यहां पर पांच बंदों की बात हो रही है, और अगर पांच बंदों की बात हो रही है तो ऑब्वियसली फिर सिनेरियो बनता है फाइव वर्सेस फाइव वाले वॉर गेम्स वाले मैच का। अभी इसके बारे में और भी बहुत कुछ है डिस्कस करने के लिए, कल भी बात करेंगे, पॉडकास्ट भी आएगा कल। बस अब ये समझ लो सर्वाइवर सीरीज है ना नेक्स्ट, तो यहाँ से गाड़ी चलने वाली है फुल पेस के ऊपर। आपको इस गाड़ी में बैठ के मेरे साथ मजा आ रहा था, आप इस वीडियो को कर सकते हो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दो ऐसी और मस्त वीडियोस के लिए, और तब तक के लेते रहो जिंदगी के मजे।